हे गाइज, अगर आपके पास Realme p1 speed 5g mobile और आप उसमें switch off नहीं कर पा रहे हो अपनी power button से, यानी कि जब भी आप पावर बटन को प्रेस करते हो तो इस तरीके से गूगल का असिस्टेंट आ जाता है और आपका फ़ोन switch off नहीं होता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप इसी power button से switch off कर पाओगे। तो इसके लिए आपको एक सेटिंग करनी होगी, उसके लिए जाना पड़ेगा फ़ोन की सेटिंग में। जैसे आप फ़ोन की सेटिंग में जाओगे तो ऊपर ही यहाँ पर सर्च बार दिया गया, सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिख देना है प्रेस। जैसे आप प्रेस लिखोगे तो आपके सामने एक सेटिंग आ जाएगी, press and hold power button. देखिए press and hold power button का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे, पावर मेनू वॉइस असिस्टेंट। तो आपको पावर मेनू को सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद बैक आ जाना है। अब आप देखेंगे पावर बटन को प्रेस करके तो यहाँ पर switch off और रीस्टार्ट दोनों ही ऑप्शन आपके पास आ जाएंगे। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो।